Hello everyone, welcome to my channel व्रत में साबुदाने की कीर बहुत टेस्टी लगती है आप जरू ट्राइ कीजिए तो वीडियो सुरू करते हैं एक छोटे कप साबुदाने को डेड़ कप पानी में तीन से चार घंटे के लिए भिगो दें देखिए साबुदाना फूल चुका है एक किलो दूद को भगोने में डाल लेना है जब दूद गरम हो जाए तो साबुदाना डाले पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर चलाते रहना है गैस को मीडियम रखें नई तो खीर नीचे लग जाएगी किसमिस डालें, मखाने, नारियल हाफ टेवल इस्पून, इलाइची पाउडर सभी को अच्छे से मिक्स कर लेना है खीर भी गाड़ी हो चुकी है गैस को लो कर दें पके हुए आम का गुद्दा जो मैंने पहले से उतार लिया था अब उसको एड़ कर दें इसमें आम के पल्प को लाश्ट में डालना है, नई तो हमारी खीर फट जाएगी अब इसमें चीनी डालें मीठा कम और ज़्यादा अपने टेस्ट के हिसाब से कर सकते हैं हमारी खीर गाड़ी हो चुकी है और ये पूरी तरह से रेड़ी है तो अब गैस को बंद कर दें कुछ टुकडे आम के उपर डाल सकते हैं और ड्राइफ रूट से गार्निस करें 15-20 मिनट के लिए इसको फ्रीज में ठंडा करके सर्व करें वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब चरूर करें